नमस्कार दोस्तों, जय जगन्नाथ। मैं हूं Arundhati और आप देख रहे हैं Gardening with Arundhati. दोस्तों आज First September है और मंथ का First Sunday है। तो आज का जो संडे अपडेट आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ वो शुरू करती हूँ अपने खूबसूरत से नाग चंपा के साथ। यहाँ पर देखिए आज मेरे तीन नाग चंपा खिले हैं और कितने सारे कलियाँ भी हैं। इस तरह से यहाँ पर भी है। ये जो प्लांट है मेरा पुराना प्लांट है, इसको मैंने हार्ड प्रूनिंग कर दी थी यहाँ से, देखिए बिल्कुल नीचे से, और यहाँ से दो स्टेम निकले हैं और ये भी लंबे हो रहे हैं बिल्कुल। यहाँ पर सारे सदाबहार का प्लांट्स थे जो कि विनका, और यहाँ पर देखिए ये सारे विनका के पॉट्स भी अभी खाली हैं, तो इनको भी मैंने खाली कर दिया है। यहाँ पर एक नागचंपा को लगाई थी मैं कटिंग से, तो देखते हैं ये बचता है या नहीं। ये देखिए यहाँ पर तो लीव्स तो देख रहे हैं, दे, देखते हैं फिर। और यहाँ पर भी देखिए टोरेनिया, टोरेनिया का राज तो मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पर मैंने कुछ मेरीगोल्ड की प्लांट को लगाई थी यहाँ पर, देखिए यहाँ से एक प्लांट को बिल्कुल खा चुके हैं स्नेल्स, और बहुत ज़्यादा स्नेल्स अभी हो रहे हैं मेरे गार्डन में। और यहाँ पर मेरीगोल्ड की एक प्लांट है जो कि खिल रहा है अभी भी। और यहाँ देखिए दो प्लांट लगाई थी, ये भी ख़राब हो गए, सारे स्नेल खा लेते हैं। तो अभी मेरीगोल्ड मुझे फिर से लाना पड़ेगा क्योंकि ये जितने भी मैंने लगाई थी वो तो सारे खा लिए हैं। और यहाँ पर देखिए दोस्तों ये है आ, लाइट पर्पल या वायलेट कलर का देखिए हिबिस्कस है। यहाँ पर इस साल अभी खिल रहे हैं और पिछले साल बिल्कुल भी नहीं खिले थे। और ज़्यादातर बर्ड्स इस तरह से गिर रहे हैं। और देखिए ये जो फंगस हो रहे हैं ना, फंगस मिलीबग, इनका अटैक बहुत ज़्यादा हो रहा है और रोज़ ही बारिश हो रही है, तो इसलिए मैं इनमें कोई स्प्रे भी नहीं कर पा रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल छत अभी गीला है, आ, दिन भर बारिश होती है फिर धूप हो जाती है। अभी धूप हो रही थी और फिर से बारिश भी। तो ये देखिए यहाँ पर जरबेरा मैंने अलग करके रखा था, या ये वाला पॉट में तो बहुत अच्छे से प्लांट सरवाइव कर चुके हैं, ये भी हो जाएंगे। और ये पुराने वाला मदर प्लांट है तो इससे मैंने डिवाइड किए थे। और ये वाले पॉट में ये देखिए ये बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, बस एक ही लीफ अभी इसमें बचा हुआ है, तो बचता है तो ठीक है। यहाँ पर ये वाला एक पॉट था, तो पांच पॉट में मैंने बनाई थी। और यहाँ पर देखिए देसी हिबिस्कस, आज इनमें तीन हिबिस्कस खिले हैं।
और ये तुलसी माता जी बहुत ज़्यादा हैं अभी। और इस तरह से यहाँ पर देखिए टोरेनिया, ये पेंटास के पॉट में बिल्कुल टोरेनिया अपना जगह बना चुका है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी टोरेनिया। और ये सारे मेरे विंटर वाले पॉट हैं, इनमें मैं प्लांट्स लगाती हूँ, विंटर वाले मैं फ्लावर प्लांट्स लगाती हूँ, पेंटा ये सॉरी पिटूनिया वगैरह। तो इस तरह से इस बार इस साल मेरे सारे पेंटास ख़राब हो गए। और ये देखिए ये कल खिले थे ये सारे फूल, और यहाँ पर भी दो फूल खिले थे ये कल। और फिर से कल शायद आ, ये भी दो फूल खिलेंगे। और यहाँ पर ये वाले प्लांट्स को मैंने प्रूनिंग कर दी थी, ये हाइब्रिड वाले हैं और इसके दो प्लांट्स बन गए हैं। यहाँ पर एक क्रैनबेरी हिबिस्कस है। और ये देखिए ये छोटे वाले जो गुड़हल होते हैं ये बहुत अच्छी तरह से खिल रहे हैं। और यहाँ पर भी टोरेनिया पेंटास की दो प्लांट यहाँ पर हैं जो कि अभी हैं ठीक ठाक, तो इनको मैं फिर से पॉट में लगाऊंगी। यहाँ पर भी एक है, ये सिर्फ रेत में ही लगा हुआ है इसलिए शायद ये बचा हुआ है। और यहाँ पर ये स्लीपिंग हिबिस्कस है पिंक कलर का जो अभी नहीं खिल रहा है। मैंने इनकी प्रूनिंग कर दी थी तो नहीं खिल रहे हैं अभी। यहाँ पर थोड़े से रेन लिली भी खिल रहे हैं। और यहाँ पर देखिए दोस्तों ये जो पोर्चुलाका थे, पोर्चुलाका की मैंने प्रूनिंग कर दी थी तो फिर से इनमें ग्रोथ आ रही है। या देखिए फिर से ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, तो इनमें भी अभी फिर से अच्छे से फ्लावरिंग भी हो जाएगी। तो अभी आपके पास अगर पोर्चुलाका है तो उसको ज़रूर प्रूनिंग कर दीजिए या फिर रिपोर्टिंग कर दीजिए, तो प्लांट्स फिर अच्छे हो जाते हैं। यहाँ पर देखिए ये एडेनियम्स के सीडलिंग्स हैं और सारे एडेनियम्स के सीडलिंग्स में बहुत सारे टोरनिया के प्लांट्स उगे हुए थे। तो मैंने अभी अभी इनके दो तीन दिन पहले ही मैंने इसके इनको निकाला है, नहीं तो फिर ये प्लांट्स अच्छे से ग्रो नहीं करते। यहाँ पर देखिए फिर से टोरेनिया कहाँ से उगा हुआ है, आप देख सकते हैं ये टोरेनिया। तो बहुत ज़्यादा टोरेनिया उगते रहते हैं। यहाँ पर सारे सीडलिंग्स हैं, एक ही प्लांट देखिए बड़ा सा हो गया है। और अभी रेनी सीज़न है तो इनकी जो कोडेक्स है ये अच्छी तरह से ग्रो करते हैं। और यहाँ पर देखिए ये सारे जो टोरेनिया की कट सॉरी टिकोमा की कटिंग लगाई थी, तो ये टिकोमा बिल्कुल चल गए हैं। ये देखिए कितने सारे प्लांट्स हो गए हैं, बहुत हेल्दी। और यहाँ पर शायद तीन चार, पाँच, छः छः प्लांट यहाँ पर टिकोमा के बन गए हैं। ये वेरीगेटेड वाला टिकोमा है। मैंने इनको तीन सौ रुपये से ख़रीदा था तो अभी छः प्लांट बन गए हैं। और सोच रही हूँ एक लेकर स्कूल में लगा लूँ। और यहाँ पर पर्पल हार्ट, ये देखिए, यहाँ पर ऊपर भी टोरेनिया, वडेलिया और ये जो कॉस्मोस है, इनको बस मैंने रखा है इनकी कटिंग्स लगाने के लिए। आ, क्योंकि ये वाले जो येलो कलर है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। यहाँ पर देखिए सॉन्ग ऑफ़ इंडिया बहुत ही खूबसूरत सा सॉन्ग ऑफ़ इंडिया है। और यहाँ देखिए ड्रेसिना बेबी डॉल यहाँ पर ड्रेसिना बिल्कुल ख़राब हो चुका है मतलब इनको कैटरपिलर कुतर चुके हैं। और यहाँ पर एलामंडा ये देखिए ब्लीडिंग हार्ट ब्लीडिंग हार्ट की लिप्स भी ख़राब कर रहे हैं कैटरपिलर। और ये वाला जो देखिए कितनी खूबसूरत लग रहा है। ये क्रोटन का प्लांट है। ये वाला क्रोटन और ये वाला क्रोटन मैंने कटिंग से ग्रो किया है, कहीं से लेके आई थी <laughs> छुपा के। तो ये बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। और जो सारे थे क्रोटन्स थे वो सारे थोड़े थोड़े ख़राब हो रहे हैं। इनको भी प्रूनिंग की ज़रूरत है। प्रूनिंग करने से ये फिर अच्छे हो जाएँगे। ये गोल्डन डस्ट का एक प्लांट था। आ, ये स्पाइडर गोल्डन डस्ट है और ये ठीक ठाक है। और एक भी प्लांट था वो ख़राब हो गया। आ, तो इसको मैं एक पॉट में शिफ्ट कर दूँगी। और और एक भी गोल्डन डस्ट का थोड़ा सा बड़े वाला लीफ वाला था वो ख़राब हो गया। आ, कोई बात नहीं वो नीचे है ज़मीन पे लगा हुआ है तो उसी से मैं लगा लूँगी। ये देखिए यहाँ पर आ, बेगम बहार बेगम बहार अभी बहुत बढ़िया से ग्रो कर रहा है और इनमें फ्लावरिंग भी अच्छी बहुत अच्छी हो रही है। तो मैं सोच रही हूँ इनको थोड़ी सी सपोर्ट सपोर्ट दे दूँ एक स्टिक या कुछ लगा दूँ तो शायद ये अच्छे से ग्रो करेंगे। और यहाँ पर भी कुछ पोर्चुला का है जिसकी मैंने प्रूनिंग कर दी थी। और यहाँ पर देखिए कलांचू कलांचू की भी अभी ज़रूरत है देखभाल की। और यहाँ पर आ, ये अजवाइन का प्लांट है जो कि अभी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। और यहाँ पर थलपदा का प्लांट है। और ये देखिए, ये दिखाती हूँ, यहाँ पर एलमंडा थोड़ा सा जूम कर देती हूँ। ये देखिए प्लांट, ये जो फ्लावर है कितने खूबसूरत है। और यहाँ पर निमोलिया भी है, ये देखिए निमोलिया की फ्लावर। तो बहुत सारे प्लांट्स हो जाते हैं। देखिए कितने ज़्यादा प्लांट्स हैं, तो मैं अंदर तक नहीं जा पा रही हूँ। तो यहाँ पर एक देखिए येलो नाइट क्वीन कहते हैं इसको। देखिए कितनी खूबसूरत सा। और देखिए फिर से धूप आ गया है। और यहाँ पर फर्स्ट लव का प्लांट है, कुछ ये देखिए कुछ फूल इनमें खिल भी चुके हैं, इनको फिर मुझे कटिंग करनी है। कटिंग करके अगर लगा दूं तो फिर से बहुत सारे प्लांट्स भी बन जाएंगे। और यहाँ पर देखिए रबर प्लांट है, ये देखिए। और ये देखिए फिर से टोरेनिया। और यहाँ पर ये जो मंडेविला का प्लांट है ये भी ख़राब होते चल होते होने लगा है, तो इस पर भी मुझे काम करने हैं। तो यहाँ पर देखिए फिटूनिया, ये बिल्कुल ख़राब हो गए थे तो ये फिर से तैयार हो रहे हैं। और यहाँ पर ये वाले देखिए फिटूनिया, बहुत प्यारा सा प्लांट होता है, तो इसको बस कटिंग लगा लगा कर बचा बचाते रहना है ताकि आपके गार्डन से ये ना जाए, इसलिए मैं इसकी कटिंग्स भी लगाती रहती हूँ। और यहाँ पर देखिए ईरानथेमम, और यहाँ पर पान का प्लांट है। और यहाँ पर देखिए, ये देखिए एंजॉय पोथोस है, ये देखिए छोटे छोटे से लीव्स हो गए हैं, बहुत छोटे से पॉट में लगा हुआ है। और यहाँ पर मार्बल क्वीन पोथोस है। और यहाँ देखिए ये है गार्डनिया का प्लांट है। और ये सारे जो पॉट्स हैं इनके बीच बी, बीचों बीच मैंने ये वाले जो कोलियस के प्लांट्स को लगा रखे हैं, अंदर रख दिया है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हवा से गिर रहे थे। और यहाँ पर देखिए ये ये प्लांट को मैंने लालसा लालसा की प्लांट को मैंने कल कट किया है। और यहाँ पर देखिए मिनिएचर रोज़, और यहाँ पर आ, यहाँ पर देखिए कल बंदर आए थे तो इनको तोड़ दिया है। यहाँ पर कलियाँ आ रही हैं, यहाँ देखिए यहाँ से कलियाँ भी आना स्टार्ट हो गई है बोगनविलिया में। और यहाँ पर देखिए फुरूस का प्लांट, देखिए कितनी ज़्यादा धूप आ गई देखते ही देखते। और अभी सुबह के आठ ही बज रहे हैं। और यहाँ पर देखिए कनेर का प्लांट, और कनेर का ये मल्टीपेटल वाला प्लांट है, ये देखिए आप दिखाते हैं यहाँ से। और यहाँ पर ये वाला प्लांट को मैं कटिंग करूँगी, और कितनी बार बोल रही हूँ कटिंग करूँगी करूँगी पर नहीं कर पा रही हूँ। यहाँ पर देखिए ये वाले जो प्लांट्स की मैंने कटिंग की थी, तो ये वाले प्लांट्स तो अच्छे हो गए हैं, इनकी कटिंग्स भी ग्रो हो गई हैं। यहाँ पर देखिए आप गोरी चोरी का प्लांट, और यहाँ पर और एक प्लांट है टिकोमा का, ये थोड़ा सा बेलनुमा है, कलियाँ भी आना स्टार्ट हो गई हैं इनमें। और यहाँ पर देखिए ये सारे मोगरा का प्लांट है, मोगरा के प्लांट में भी अभी न्यू न्यू ब्रांचेस आना स्टार्ट हो गई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यू न्यू ब्रांचेस आना स्टार्ट हो गई हैं। यहाँ पर कुछ सदाबहार विनका, और ये देखिए यहाँ पर कैलेडियम, ये वाला कैलेडियम मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। अभी छोटे छोटे लीव्स आ रहे हैं और देखते हैं फिर कैसे क्या करें तो इनमें वो बड़े वाले लीफ आएँगे। और यहाँ पर देखिए मेरे लैंटाना का प्लांट है। ये देखिए ये जो ये भूमि आंवला का प्लांट है तो इनको हटाते हटाना चाहिए मुझे। आ, नहीं हटा पाई हूँ तो सोच रही हूँ आज इनको काम इनकी जो थोड़ी सी गुड़ाई करके इनमें थोड़ी सी फर्टिलाइज़र ऐड कर दूँ। यहाँ पर देखिए मेरे सारे हिबिस्कस के प्लांट्स की जो कटिंग लगाई थी मैं ये सारे अभी चल गए हैं। और यहाँ पर Mexican petunia sorry Mexican petunia Mexican heather. और यहाँ पर देखिए लोरोपेटलम और यहाँ पर भी क्रैनबेरी हिबिस्कस क्रैनबेरी हिबिस्कस की बहुत सारे यहाँ पीछे दिख रहे हैं। ये सारे पॉट में थे तो मैंने इनकी कटिंग कर दी है। अगर इनमें से ग्रोथ निकलता है तो ठीक है, नहीं तो मैं इनको हटाकर नया प्लांट लगा दूँगी। इस तरह से नया प्लांट भी बनते रहते हैं मेरे गार्डन में। और ये वाले लीफ को देखिए, इनमें कीड़े होंगे तो इनको मैं बिल्कुल हटा रही हूँ। ऊपर से कट कर दूँगी तो अच्छे से ग्रो भी हो जाएँगे, कटिंग भी लग जाएँगे। और यहाँ पर कुछ आ, मेरे कटिंग्स लगे हुए हैं। और ये देखिए ग्लैडियोलस की एक फूल निकला था जो ख़राब हो गया आ, मतलब टूट गया तो मैंने इसको इस तरह से पानी में डाल दिया है तो ये खिल रहे हैं अभी। और यहाँ पर मैक्सिकन पिटूनिया और यहाँ पर देखिए ये है मदर ऑफ़ थाउजेंड्स। यहाँ देखिए आप कितने सारे प्लांट्स गिर रहे हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये सारे प्लांट्स ही हैं। जहाँ पर गिरे जाएँगे वहीं पर प्लांट बन जाएँगे। और स्नेल्स देखिए ये प्लांट को बिल्कुल ख़राब कर चुका है। ये देखिए स्नेल्स बिल्कुल ख़राब कर चुके हैं। और ये देखिए और ये जो पुराने प्लांट्स हैं ये देखिए पुराने प्लांट था वो बिल्कुल ख़राब हो चुका है और ये न्यू वाले प्लांट्स अभी बनेंगे। जो गिरे हैं यही गिरेंगे, यही प्लांट्स फिर बन जाएँगे। और इस तरह से जो प्लांट्स बनते हैं ना बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और यहाँ पर मैक्सिकन पिटूनिया और यहाँ पर देखिए ये पर्सलिन है, आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत सा पर्सलिन। और यहाँ पर देखिए वाइट वाले पर्सलिन ये बिल्कुल ख़राब हो रहे थे तो मैंने ये वाले पॉट में इसको लगा लिया है। ये वाला पर्सलिन भी मुझे बहुत पसंद है, इसका कलर थोड़ा सा डिफरेंट है। और यहाँ पर चंपा के प्लांट्स हैं, अगर इनमें फ्लावरिंग अभी होती है तो फिर अच्छी बात है, नहीं फिर नहीं तो फिर मैं इनको कट करूँगी। और इसमें तो अभी एक स्टेम निकल रहा है फूल खिलने के लिए। और यहाँ पर ये वाले जो चंपा है ये थोड़े से ये देखिए इनकी लीव्स ख़राब हो रहे हैं और चींटियाँ भी लग रही हैं, फफूंदे जैसे लग रहे हैं, तो इनको मुझे थोड़ी सी स्प्रे करनी पड़ेगी इन पर। और इमिडाक्लोप्रिड की स्प्रे भी मैंने बहुत दिन हो गए नहीं किए हैं। और ये वाला जो दिख रहे हैं आप, अपराजिता का प्लांट है, ये वाइट वाला अपराजिता है और इनमें बहुत बढ़िया से ग्रोथ भी हो चुका था और ये गिर के फिर बारिश में गिर के ये ख़राब हो गया, तो मैंने इसकी कटिंग कर दी है, कटिंग कर दी है और उसके बाद का रिज़ल्ट है यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये देखिए हार श्रृंगार का फ्लावर, ये ज़मीन में जो प्लांट लगा हुआ है उसी में से मैंने ली है ये फूल, देखिए कितने सारे हैं और बहुत ही खुशबू वाला। और यहाँ पर देखिए ये है पिंक चांदनी और यहाँ नॉर्मल चांदनी है। और यहाँ पर भी ये सारे प्लांट जो हैं अभी देखिए ख़राब हो रहे हैं, इनकी बस अभी देखभाल की ज़रूरत है और क्या, इनकी जो लीव्स ख़राब हो रहे हैं इनको हटाना है और मिट्टी को थोड़ी सी गुड़ाई करनी है, अगर हो सकता है तो गुड़ाई कर दें, नहीं तो फिर थोड़े थोड़े वर्मी कंपोस्ट इनमें एक एक चम्मच डाल देंगे तो ये प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। तो हालांकि इनको कोई फर्टिलाइज़र की ज़रूरत ही नहीं होती है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये जो प्लांट आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये देखिए फर्न, ये मैंने नहीं लगाया, ये मेरे गार्डन में ऐसे ही उगते रहते हैं। फर्न को लोग बहुत ज़्यादा कीमत में खरीदते हैं, पर मेरे यहाँ तो ऐसे ही होते हैं और मैं इनको निकाल कर फेंक भी देती हूँ। यहाँ पर एक कैलेडियम देखिए और यहाँ पर अम्ब्रेला पाम है, अम्ब्रेला पाम की भी थोड़ी सी काम करने हैं। और यहाँ पर मैंने कुछ प्लांट को लाकर रखा था जो कि ख़राब हो चुके हैं बिल्कुल, ये देखिए, और ये ख़राब हो चुके हैं तो इनको भी मैं काम नहीं कर पा रही हूँ इनके ऊपर। गुलदावदी है तो देखते हैं आज ही इसका कुछ काम करेंगे। और इसी तरह से मेरे गार्डन में प्लांट्स चल रहे हैं। यहाँ पर देखिए गुल मेहंदी, ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सा गुल मेहंदी। और यहाँ पर टोरेनिया के प्लांट्स लगे हैं। ये देखिए ये वाला प्लांट बिल्कुल ख़राब हो चुका है, ये देखिए इसको अगर इसके अंदर रखेंगे तो सारे प्लांट्स फिर ख़राब हो जाएंगे। ये देखिए इसको इसलिए मैं निकाल कर बाहर रख रही हूँ। बस इसी तरह से चेक करते रहना है, आ, कई प्लांट ख़राब हो तो नहीं हो रहे हैं। यहाँ पर देखिए कुंदा का प्लांट है और यहाँ पर अलमंडा का प्लांट है, बुश अलमंडा, और यहाँ पर चांदनी का प्लांट है। ये देखिए ये वाला चांदनी बहुत इनके जो पेटल्स होते हैं ये बहुत मोटे मोटे ऐसे प्लास्टिक की तरह होते हैं। और ये प्लांट देखिए बिल्कुल मैंने इनकी प्रूनिंग कर दी थी, बस यही एक पे जो ब्रांच है इसको रख दिया था। तो इनमें अभी कलियां हैं बहुत ज़्यादा, तो फ्लावरिंग होने के बाद मैं इसको भी प्रूनिंग कर दूंगी। और यहाँ पर मेरे कुछ मोगरा के कटिंग से ग्रो हुआ प्लांट है। और यहाँ पर ये डबल चांदनी, और नीचे जो चांदनी के प्लांट्स हैं ये बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं, मतलब इस तरह से आ, उनमें बहुत ज़्यादा कीड़े लग गए हैं, तो उनको मैं बिल्कुल प्रूनिंग करूँगी अभी। और यहाँ पर देखिए एडेनियम, यहाँ पर दो खिले हैं अभी एडेनियम। और यहाँ पर देखिए न्यू न्यू, ये देखिए यहाँ पर भी आपको नज़र आ रहे होंगे, यहाँ पर कलियाँ हैं। तो यहाँ पर भी टोरेनिया, और यहाँ पर भी देखिए न्यू कलियाँ आ रही हैं। और मैंने बस इनमें थोड़ी सी डीएपी और फंगिसाइड का अप्लाई किया था और एप्सम सॉल्ट का थोड़ी सी अप्लाई किया था। तो एक महीने पहले, तो मैं फिर से इनमें थोड़ी सी फर्टिलाइज़र की ऐड कर दूंगी। और यहाँ पर जो ये सीडलिंग्स तैयार हो रहे हैं तो ये इसको भी मैं दूसरे पॉट में शिफ्ट करूँगी। अभी बहुत ज़्यादा बारिश है, बारिश थोड़े से रुकने के बाद ही मैं इसको लगा पाऊँगी, क्योंकि इनमें बारिश, ये सकुलेंट होते हैं तो थोड़े से ध्यान रखना पड़ता है कि कहीं ज़्यादा पानी से ये ख़राब ना हो जाए। अभी भी लगा सकती हूँ, लगाकर अलग जगह पर रख दूँगी जहाँ पर बारिश का पानी ना गिरे, तो फिर बहुत अच्छा है। यहाँ पर देखिए एक ज़रा की देखिए ये बीज बन रहे हैं, ये देखिए यहाँ पर भी बीज बन रहे हैं। ये बीज से भी तैयार हो जाते हैं, पर मैं इनको कट करूँगी। यहाँ पर देखिए ये येलो वाले हैं और इनमें भी बीज बन रहे हैं। ये देखिए ये पककर जब ब्लैक हो जाएंगे और गिर जाएंगे तो इनको लगाने से फिर ये प्लांट बन जाते हैं। और यहाँ पर देखिए यूफोरबिया मिली, ये येलो कलर का यूफोरबिया मिली है। ये इसका मदर प्लांट ख़त्म हो चुका है और इसको मैंने आ, कटिंग से ग्रो किया है। मदर प्लांट की ऊपर से जो ब्रांचेस थे उनको लेकर मैंने प्लांट्स बना लिए हैं, चार पांच प्लांट बना लिए हैं। और यहाँ पर देखिए ये रेड कलर का मिनी वैरायटी है और यहाँ पर इनमें अभी फूल नहीं आ रहे हैं, तो ज़्यादातर ये समर में ही खिलते हैं ये फ्लावर। और देखते हैं यहाँ पर देखिए एक ज़ोरा का प्लांट है, ये देखिए कितनी ज़्यादा इनमें कलियां हैं। और यहाँ पर एक कुंदा, तो इसी तरह से यहाँ पर देखिए ये मेरे अपराजिता का प्लांट्स हैं और यहाँ पर कनेर और यहाँ पर देखिए ये है क्रॉसेंड्रा। क्रॉसेंड्रा में अभी ग्रोथ बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो गए हैं और बहुत हेल्दी प्लांट बन गए हैं। और यहाँ पर भी एक स्पाइडर प्लांट में देखिए ये लगा हुआ है। तो स्पाइडर प्लांट बहुत ज़्यादा बन गए थे तो मैंने हटाकर ये वाले पॉट में लगा लिया दूसरे पॉट में। तो ये पॉट थोड़े से ख़राब हो चुके हैं और ये वाला पॉट तो ठीक है, पर ये वाला पॉट में जो लगाई थी मैं तो ये ख़राब हो रहे हैं। तो कोई बात नहीं, अगर एक भी प्लांट आपके पास इतने स्पाइडर प्लांट का बच जाता है तो उससे आप काफ़ी सारे इतने प्लांट्स बना सकते हैं, रनर्स निकलते हैं, बेबी प्लांट्स निकलते हैं, या फिर आप डिवाइड करके भी उससे प्लांट्स बना सकते हैं। तो कोई बात नहीं, आ, ऐसे रेनी सीज़न में ये प्लांट्स कुछ ख़राब भी हो जाते हैं। आ, तो ये देखिए यहाँ पर कृष्ण जुड़ा, ये देखिए यहाँ पर कृष्ण जुड़ा है और ये नया प्लांट है और इनमें कलियाँ आ रही हैं और इसके फ्लावर भी मैं दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ पर देखिए कृष्ण चूड़ा की फ्लावर, ये देखिए बहुत ही खूबसूरत से फ्लावर होते हैं। इसका कलर्स भी बहुत बढ़िया होते हैं, अलग कलर में भी आते हैं, पर मेरे पास यही येलो कलर के ही हैं। तो दोस्तों यही था आज का संडे अपडेट का वीडियो। वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। पसंद आने पर दोस्तों लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि मेरे हर आने वाले नई वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। फिर किसी नई टॉपिक के साथ नई वीडियो के संग आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद। जय जगन्नाथ।